औरिका, it's a 5 star and one of the luxurious property in उदैपुर हाई मैं हूँ कोमल और आज के व्लोग में हम बात करने वाले हैं औरिका experience के बारे में जो कि उदैपुर में है and managed by lemon tree तो let's start तो सबसे पहली बात कि अगर आप Google Map के थ्रू यहां पहुँच रहे हैं तो आप सबसे पहले रामाडा सर्च करना और उस रोड पे पहुचने के बाद आप औरी का सर्च करना क्योंकि वैसे आपको Google जो रोड बताएगा वो काफी complicated है तो यह यहां की entrance है और यह यहां का waiting area जो कि बहुत ही beautifully decorated है कर दो गद़ा है और अगर आप यहाँ पे कोई फंक्शन करना चाहते हैं तो यहाँ पे यह बैंक्वेट हॉल है और यहाँ पर हर एक दिवार बहुत ही खूब सूरती से सजाई गई है हुआ है तो यहां पर है एक स्पा एंड फिटनेस सेंटर उसको हम विजट करते हैं और यहां की एमनिटीस में गेस्ट के लिए स्पा और जीम की भी फैसिलिटी है और यह है यहां पर जिम काफी वेलक ओक्यूपाइड जिम है ही तुमी और यह जो हॉटेट है यह पहाड़ों पर बनी हुई है तो आपको अपने रूम तक पहुचने के लिए इस पैटरी वाली आटों में ले जाया जाएगा कप्िस्किया जाएगा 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 जाएगान तो कि लाएगाबिए रूम बहुत ही ज़्यादा स्पेसियस है और बहुत ही ज़्यादा खुबसूरती से डेकोरेट किया गया है इन मेरे लिए इस रूम का बेस्ट पार्ट था विंडो से व्यू अब और आपको में विजट करेंगे यहां का जो राइस्टोडेंट है तो नहीं है यूद्यू कापे ब्यूटीफुल और वेल मेंटेन रेस्टोरेंट है मुझे रेस्टोरेंट में अंदर से शूट करने की पर्मिशन नहीं मिले थी इसलिए चितना शूट किया है वो मैं आपको दिखा रहे हूँ और यहां की टैरेस से उदेपुर सिटी का नजारा जो की रात को बहुत ही खुबसुरत लगता है और यहां की टैरेस जहां पे आप जा सकते हैं अगर आप चाहें तो आपको उपर जाने के लिए पर्मिशन बहुत ही इजी ले मिल जाती है और आप यहाँ पे जाके कुछ वक्त पिता सकते हैं तो अब हम जिस तरीके से उपर आये थे उसी तरीके से हमें नीचे जाना है तो मेरा जो stay experience यहाँ था वो बहुत ही ज्यादा अच्छा था मैं यहाँ दो दिन रुकी थी और मुझे बहुत ही ज्यादा अच्छा experience लगा यहाँ का यहाँ पे सब कुछ बहुत अच्छा है और यह थोड़ा सिटी से isolated है लेकिन बहुत ही beautifully located है अगर आपको यह वीडियो और मेरे efforts थोड़ी भी अच्छे लगे हो तो प्लीज लाइक किये बिना मच जाना और इस चैनल को support के लिए subscribe भी कर लेना और अब अब जिस तरीके से आए थे उसी तरीके से अब हमें जाना है तो अब मैं आपको मिलूँगी next vlog में तब तक के लिए बाबाई